असलामलेकुम, वेलकम तो माय चैनल, इससे लास्ट वाली वीडियो में हमने बात की थी about data mining और इसका introduction देखा था उसका concept clear किया था और basic जितनी भी चीजे थी उसका overview वगरा हमने लिया था लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं about the applications of data mining so start करते हैं आज की आज की वीडियो अगर आपने इस लास्ट वाली वीडियो नहीं देखी थी तो इस वीडियो के लास्ट में वीडियो शोजेगी वहाँ पर क्लिक करके आप अपना data mining related concept clear कर सकते हो लेकिन applications की तरफ बाढ़ने से पहले मैं एक चोटा सा ओवर्वियो फिर से यहां पर recap देना चाहते हूं कि data mining actually में होता क्या है तो it is basically a subfield of computer science जिसमें आप लोग क्या करते हो here we try to predict the future information हम लोग future information को predict करने की कोशिश करते हैं interesting patterns find out करने की कोशिश करते हैं यह तो हमने ले लिया मैंने छोटी सी definition में आपको एक दो लाइंस में cover कर दिया लेकिन इसके detail information और detail overview अगर आप लोग देखना चाहते हो जानना चाहते हो तो इस वीडियो के लास्ट में आप लोग वीडियो देख लीजिए का इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं about the applications of data mining so here data mining is highly useful in following domains अगर हम लोग बात करें data mining की तो सबसे जादा data mining कौन कौन सी fields में use होता है market analysis के अंदर use होता है ठीक है जिसमें हम लोग different चीजे future में क्या होने वाला है किस टाइप की चीजे हमारी revenue किस टाइप से कर सकते हैं कौन से products हैं जो कि customer ज्यादा बाय करने वाले हैं और यह सब चीजें और इन सब की management वगदर हम data mining की तू कर सकते हैं इसके लावा corporate analysis and risk management के अंदर हम data mining का concept use कर सकते हैं मतलब आगे हमें कौन-कौन से टाइप के risks आ सकते हैं हमारे business के अंदर इस टाइप की चीजे हैं यह हम फ्रॉद detection कर सकते हैं इसका मतलब है कि कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन से कस्टमर से यह हमसे फ्रॉद कर सकते हैं या किसी भी टाइप का सिनेरियो हो सकते है जिसके अंदर आप फ्रॉद को डिटेक्ट आना चाहले हो तो उसके नहीं आप data mining tools को अप्लाइ कर सकते हो apart from these data mining can also be used in the areas of production control, customer retention, science exploration, sports, astrology and internet web surf aid इसका मतलब यह कि सिर्फ और सिर्फ market analysis और risk management, fraud detection तक ही data mining महदूत नहीं है बलके और different fields के अंदर और different areas के अंदर भी data mining tools को हम use कर सकते हैं तके हम अपने future patrons को discover कर सके हैं ठीक है यह चीज़ clear हो गई, now हम लोगों ने जो main चीज़े नहीं आपर देखी है market analysis, corporate analysis and fraud detection, इनकों थोड़ा briefly discuss करेंगे, market analysis का अंदर हमाई कौन कौन से चीज़ा आ जाती है market analysis, data mining की तरह किस टाइप से कर सकते हैं, तो उसमें हमाई बस कुछ सब कर देखी हैं, like customer profiling कर सकते हो आप data mining help करता है आपको कि कौन कौन से type के people हैं जो कि आपके products को बाय कर रहे हैं और किस type की products बाय कर रहे हैं ताकि अगर आपके उसी type की customers आते हैं तो आपका revenue इंक्रीज हो सकते हैं इसके लावा आप किस लिए data mining को यूज कर सकते हैं market analysis में identifying the customer requirements, customer की requirements क्या है, previous data की base के उपर जो भी आपका customer आपके products को बाय कर रहे हैं उनको देखते हुए, उस data को यूज करते हुए, आप identify कर सकते हो कि आपके customer की requirements क्या हो सकती है, feature के अंदर है, ठीक है, clear हो गया, इसके लावा data mining customer purchasing pattern, इस तीज के लिए आप data mining help करता है, आपको किसलिए, data mining customer purchasing pattern, कि customer purchasing pattern अभी क्या है, और future में क्या हो सकता है, ठीक है, इसके लावा providing the summary information, data mining provide करता है आपको, various multi-dimensional summary reports, वो different fields के अंदर हो सकती है, आपका business just type का है, उस से related आपको data mining help करता है, कि आप अपनी summary information जो है उसमें से निकाल सको और तूल को करता है, अच्छा, यह बात हो गए, market analysis की, now we are going to talk about the risk management, data mining is used in the following field of corporate sector, corporate sector में data mining कहाँ कहाँ हो सकता है, finance planning में, ठीक है, it involves a cash flow analysis and production, contingent claim, analysis to evaluate assist, इसका मतलब यह कि आप अपने finance को किस तहां से plan करना चाहिए, आपको किस तहां से आपकी complete finance की planning होनी चाहिए, और कौन कांस में से आप लोग अगर manually वो चीज़े करोगे तो maybe आप इतना जादा benefit ना ले सको अपने business से लेकिन अगर उसी चीज़ के लिए, same चीज़ के लिए, आप data mining tools को use करते हो, तो आपको काफी जादा उसमें help में सकते है, इसके रभ़ रिसोर्स प्लैनिंग के अंदर आप data mining के concept को या इसके लिए data mining help कर सकता है, इसके लावा competition अंदर, it involves monitoring competitors and market directions, मतलब आपके market अंदर, आपकी field के लिए, कौन काउसे competitors और किसे आपने उनके साथ deal करना है, इन सब चीज़ों में भी data mining आपको काफी जादा help कर सकती है, इच्छा, दो कैटिगरीज हमनें इसके लिए हमने इसके fraud detection, fraud detection, fraud detection में कैसे data mining आपको help करता है, data mining is also used in the field of credit cards, services and telecommunication to detect frauds, मतलब अगर हम लोग telecommunication department के या credit cards बगदा यूस कर रहा है, तो वहाँ पर हमाई daily basis के आपर, we all know frauds के cases बहुत जादा आते रहते हैं, तो data mining आपको help करता है, इन चीज़ों से बचने के लिए, in fraud telephone calls, it helps to find the destination of the call, duration of the call, time of the day, or week, etc, it also analyzing patterns that deviates from the expected norm, data mining आपको help के लिए different चीज़ों में help करता है, like telephone calls, तो इन भी आपके साथ फ्राइए, तो जाब हमाई तो टेलफों से आप है, तो टेलफों आपको असे आपको टेलेफों है, तो टेलफों कहां से आपको ए रहा है, तो तेलफों से आप के साथ यह अकर हुआ था तो में भी आपके साथ फिजर में इस टाइब की चीज़े पर परिटिक्लर डेस्टिनेशन में इस टाइम के ऊपर यह चीज़ा कर रो सकते हैं तो आपको काफी ज्यादा सजेशन दे सकते हैं तो इस वीडियो में बात कि अबाट टीटा माइनिंग इस वीडियो इस वीडियो इस वीडियो इस वीडियो आपना फीड़एक जूर दीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना खयाल रखिएगा लाहाफिस